Operating System, Computer System का Master Software कहलाता है I repeat, Operating System, Computer System का Master Software कहलाता है क्योंकि Computer में जितने भी Operations होते हैं Overall Operations, वो सब Operating System कंट्रोल करता है यह User, Hardware और Software Software in the sense, वो Software जिनको User अपने काम के लिए इंस्टॉल करता है तो User, Hardware और Other Software के बीच में Platform क्रेट करना ताकि हम अपना काम किसी दूसरे Software का यूज करके Computer के Hardware Components पे कर सकें इसके लिए Operating System यूज होता है अगर Computer System का Operating System करप्ट हो जाए तो Computer में कुई भी काम पॉसिबल नहीं है इसलिए किसी भी Computer System में सबसे पहले Operating System इंस्टॉल करना होता है अपने नाम से आ रहा है Operating System है Means Operate करता है चलाता है जब कुछ इसके पास अल्मोस्ट जितने भी Common Hardware Components हैं छोटे या बड़े उनके Drivers होते हैं उनको चलाने का प्रोग्राम होता है इसके लावा Platform Creation का तो किसी भी Computer System में सबसे बड़ा रोल Operating System का होता है इसलिए इसको Soul of the Computer System कहा जाता है Computer की आत्मा है और बिना आत्मा के कोई भी चीज नहीं चल सकती आप ऐसे समझो कि आप कितने भी Intelligent हो या आप Physically कितने भी Strong हो अगर आपकी Soul नहीं है आपकी Soul आपकी अंदर से निकाल दी जाए तो सारे जो आपकी Power है, ताकत है Physically जो Strength है या Mental जो Strength है वो सब बेकार है Same thing Computer में Operating System है आपकी Computer System में कितने भी Software पड़े हो Hardware का Configuration कितना भी Strong क्यों नहीं हो अगर उसका Operating System corrupt हो जाता है तो फिर Computer में कोई भी काम नहीं हो सकता Computer System का Operating System जो है वो Master Software इसे लिए कहलाता है क्योंकि सारा Master Control Computer System का इसी के पास होता है आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक छोटा सा Figure बनाया है इस पर मैंने दिखाया हुआ है कि Operating System किस तरह से User को, Hardware को और Other Software को इंट्रैक्ट कराता है Mediator है, Controller है, Manager है ये Computer System का आपकी एक सिंगल कमांड से ले करके Printing, Scanning, सब कुछ Operating System करता है आपकी एक एक कमांड को, इवन आप Mouse Move करते हैं तो उस Moment को भी सेंस करके उसको response करने का काम Operating System का है Operating System, Main Software है, Computer System का First Software आप सबसे पहले इसी को इंस्टॉल करते हैं उसके बाद आप आगे काम करना शुरू करते हैं Operating System के एक्जामपल में हम कुछ Operating System के बारे में जानते हैं जैसे सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं DOS के बारे में ये काफी पुराना Operating System है 1981 में डेवलप किया गया था Micro Computers के लिए हम लोग जो Computer यूज करते हैं इनको Micro Computer कहते हैं इसके लावा और भी कही तरह के Computer होते हैं Mainframe, Mini, Robot Computers इसके लावा Super Computers जिनको आने वाली आगे की Slides में हम लोग बिसकस करेंगे तो हमारा जो DOS Operating System है ये बेसिकली Micro Computers के लिए बना हुआ है Personal Computers के लिए ये बहुत पहले यूज होता था Computer में एक Character User Interface Operating System है इसको Command Line Interface Operating System भी कहते हैं क्योंकि इस पे Mouse का यूज नहीं होता था सिर्फ Keyboard के थूख, Characters के थूख, Typing करके Commands दे करके हम इस पे काम खरते था Means कि अगर हमें कोई File बनानी है कि आप ये वर्ड टाइप करेंगे तो Computer समझ जाएगा कि आप ये काम करना चाहते हैं और उसकी basic requirements है वो आपसे लेगा और आपका काम कर देगा तो वो जो वर्ड बनाया जाता है Particular Task को, Particular काम को करने के लिए उस वर्ड को Command कहा जाता है उस Command को हम टाइप करते हैं और Computer समझता है कि हम ये करना चाहते है और वो हमार एकॉर्डिंग परफॉर्म करने लग जाता है तो सबसे पहले DOS operating system यूज होता था आजकल थो हम लोग Windows यूज कर रहे हैं Computer system में जो DOS है, Disk operating system है Character user होने की वेज़े से इसमें commands को याद रखना पड़ता था बहुत जादा अगर कोई command याद नहीं रख सकता है तो फिर वो इस पे काम नहीं कर सकता है आपको एक single file open भी करनी है देखनी भी है तो उसके लिए command चाहिए होगी तो जिसको जितनी जादा commands आती थी वो उतना जादा perfect माना जाता था computer की working में यह बहुत पहले की बात है आजकल तो यह use नहीं होता है normal use में क्योंकि character user पे काम करना बहुत tough होता है हलाकि यह बहुत secure होता है character user interface जो होता है security purpose से best है पर usually सब लोग use नहीं करते हैं इसको क्योंकि इस पे काम करना बहुत tough होता है और थोड़ा boring भी होता है present की हम बात करें तो हम लोग अपने micro computers यानि laptop या desktop computers में windows operating system यूज करते हैं तो basic requirement है computer की सबसे पहले उसको operating system चाहिए DOS चाहिए यह DOS नहीं तो Windows चाहिए अब DOS यूज करें हैं Windows तो DOS तो पहले यूज होता था अब यूज इस ले नहीं होता है क्योंकि अब हमारे पास window है best option, best क्यों है क्योंकि यह graphical user interface प्रोवाइड करता है graphical means graphics, images तो इन graphics और images की वज़े से computer पे काम करना आसान है यहाँ पे हर एक चीज का कोई ना कोई चोटा सा graphic है जिसके हम click करते हैं यहाँ पे mouse use होता है तो click करते हैं और हमारा काम हो जाता है file खुल जाती है बंद हो जाती है delete हो जाती है तो हर एक file के लिए चोटा सा symbol है एक चोटा सा चित्र है जिसे हम लोग icon कहते हैं, graphic कहते हैं और उसपे हम click करते हैं अपने किसी भी operation को करने के लिए तो हरे task graphical है, graphic based है यहाँ पे काम करना बहुत interesting है और बहुत ही आसान है क्योंकि हमें किसी भी काम को करने के लिए कोई command याद नहीं रखनी है और कोई command वहाँ पे type भी नहीं करनी है हमारे सामने सब कुछ है, बस उसपे click करना है देख करके पढ़ करके और file खुल जाएगी cross का sign बना हुआ है, हमें वहाँ पे click करना है और file बंद हो जाएगी जबकि पुराने operating system जो character user थे, वो size में बहुत छोटा होता है तो उसकी speed बहुत fast होती है, graphical user interface operating system में software को graphical बनाने के लिए और उसको interesting बनाने के लिए बहुत सारे special programs add कर दिये जाते हैं उसके साथ जिसकी वज़े से उसका size बहुत heavy हो जाता है और heavy size होने की वज़े से वो time consume करते है at the time of the running जब हम उन्हें run करा है तो अगर किसी company में बड़े scope में बड़े level पे काम हो रहा है तो वहाँ पे graphical user environment से बचा जाता है ताकि काम fast हो सके, अगर हम graphical user environment यूज करने लग जाएं वहाँ पे तो इतने बड़े level पे काम होता है कि काम हो ही नहीं पाएगा और हमारा computer hang हो जाएगा तो वहाँ पे character user best होता है लेकिन entertainment के लिए, education के लिए और normal, commercial या personal यूज के लिए graphical user environment best है क्योंकि हमें उस level की security की requirement नहीं है और हमें एक interesting environment चाहिए प्लस हमें एक easy way चाहिए computer को यूज करने के लिए और अपना काम करने के लिए तो ये सारे features हमें computer में Windows operating system provide करता है इस वज़े से हम अपने laptop में अपने desktop में अपने सभी personal computers में Windows operating system यूज करते हैं Windows बहुत ही popular operating system है जिसे 1985 में Microsoft ने develop किया था history तो इसकी बहुत पुरानी है और बहुत बड़ी है लेकिन इतना जानना हमारे लिए काफी है इसके बहुत सारे versions है जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए है इस समय latest में 7, 8, 8.1 और 10 चल रहा है इसके अलावा XP और 2000 और Vista ये भी बहुत popular version रहे हैं अपने time के Windows के कई server operating system भी आते हैं Windows server के नाम से